तो भतीजो, आज Indian bikes driving 3D में हम अपनी Lamborgni Siyan को मॉडिफाई करवाने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हम अपनी न्यू लैम्बोर्गिनी की डिलीवरी लेने गए थे पारस भाई के साथ एयरपोर्ट पे, एंड वापस आते वक्त कुछ लफड़े भी हो गए थे। वेल, अभी हम चल रहे हैं मॉडिफाई कराने, वो भी बैनी से। भाई बैनी एक बंदा आया है अपने Indian bikes driving 3D में, जिसकी कार शॉप पर रिपेयरिंग, पेंटिंग, मॉडिफाइंग तुम जो कराना चाहते हो वो करा सकते हो। एंड मैं आपको एक बात तो बताना भूल ही गया, भाई टेक्नो गेमर्स उज्जवल भाई की भी यहीं पर गाड़ी सारी मॉडिफाई होती है। तो अभी जल्दी से चलते हैं बैनी के पास एंड अपनी कार को मॉडिफाई करवाएंगे। देखो ज्यादा मॉडिफाई नहीं कराऊंगा, ऐसी कराऊंगा जो अच्छी लगे। जैसा कि टेक्नो गेमर्स की सियान में पेंट है ना, वैसा ही डिक्टो इस पे पेंट करवा दूंगा। और एंड उज्जवल भाई की भी लैम्बोर्गिनी पर बैनी ने ही पेंट किया था। वेल, अभी हम आ चुके हैं बैनी के पास एंड now ये खड़ा है बैनी। एंड अभी हम जल्दी से इससे बात कर लेते हैं कि भाई हमारी गाड़ी में क्या क्या हो सकता है। वेल, हमारी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा गंदी हो गई है, तो इसको ये लोग धो वो के एकदम कंप्लीट करके देंगे, उसके बाद पेंट करेंगे और भी इसमें थोड़ा इसकी पावर बढ़ाएंगे। और मैं बोल रहा हूँ इसके टायर्स को भी थोड़ा चेंज कर दो। नाउ बैनी से हमारी अभी बात हो चुकी है, मैंने उसको बता दिया है कि इस गाड़ी में क्या क्या करना है, लेकिन यार उसकी शक्ल देख के लग रहा था कि इसमें काफ़ी ज़्यादा पैसे लगने वाले हैं। मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है कि इसमें कितने पैसे लगेंगे, इसलिए मैं यहाँ पर एक लड़की है जो भी यही सब काम करती है बैनी के यहाँ, तो मैं इससे थोड़ा आइडिया ले लेता हूँ, उतने ही पैसे मैं ले आऊँगा। हेलो मैम, मेरी Lamborgni Siyan में कितने पैसे लग जाएंगे?
कम से कम पचास लाख।
पचास लाख? क्या तेरी, इतने सारे पैसे?
सॉरी सर, मैं इधर मेरा ध्यान था, लगभग पचास हजार तो लगेंगे ही।
अच्छा ठीक है, पचास हज़ार तो ठीक है यार। ठीक है बैनी भाई, तुम आ, काम शुरू करो, मैं अभी आता हूँ पैसे वैसे लेके। एंड तब तक तुम पूरा मॉडिफाई कर दो एंड ध्यान से इसका कलर ज़रूर टेक्नो गेमर्स वाली Lamborgni Siyan है ना, वैसा कर देना भाई। ओके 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 ब्रो, जाओ और जल्दी आओ, एक घंटे में तुम्हारी गाड़ी बिल्कुल मॉडिफाइड मिलेगी, जाओ। गाइस ये ऑरेंज वाली कार भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, इसको हम बाद में ख़रीदेंगे। इतने सारे पैसे मैं अभी कहाँ से लाऊं, सारे पैसे तो लैम्बोर्गिनी, सारे पैसे तो इस गाड़ी को ख़रीदने में लग गए। अभी मुझे कैसे भी कर कर किसी से हेल्प मांगनी पड़ेगी। अबे याद आया यार, पारस, पारस अपना दोस्त है ना, उससे हम लोग हेल्प मांगते हैं। भाई वो गाड़ी वाड़ी नहीं रखता, लेकिन उसके पास पैसे काफ़ी जमा रहते हैं क्योंकि वो काम कर करके पैसे डिपॉजिट करता रहता है। जल्दी से चलते हैं। और हाँ याद आया, उससे तो अपनी थार भी लेनी है यार। कल हमने उसे अपनी थार दे दी थी एंड उससे अपनी थार लेके आते हैं एंड उससे कुछ पैसे भी लेके आते हैं। तो जल्दी से चलते हैं अपने दोस्त पारस के पास।
तो now guys अभी हम कंस्ट्रक्शन एरिया में आ चुके हैं और यहीं अपना दोस्त काम कर रहा होगा। भाई वो काफ़ी ज़्यादा मेहनती बंदा है, जब देखो तब काम करता ही रहता है। जल्दी से उसके पास चलता हूँ एंड उससे पैसे लेते हैं और फिर अपनी लैम्बोर्गिनी को लेने चलते हैं। भाई मैं पैदल ही यहाँ तक आ गया, आधा घंटा मुझे लग गया यहाँ आते आते। बस एक घंटे में हमारी गाड़ी मिल जाएगी, तो बस आधे घंटे में हम वहाँ पर पहुँचते हैं, अपनी गाड़ी को लेके आते हैं। ये यार ये पारस किधर गया? पारस भाई किधर हो यार तुम? अरे पारस भाई तुम यहाँ हो, मैं तुम्हें उधर ढूंढ रहा था। भाई कितना काम करोगे, अब मेरी बात सुनो यार, मुझे कुछ पैसे चाहिए थे।
कितने चाहिए थे भाई?
अम, यही कुछ पचास हज़ार रुपये होंगे क्या?
हाँ हाँ है मेरे पास, ले लेना तुम, कब चाहिए?
आ, आ, अभी दे दो तो ज़्यादा अच्छा है।
ठीक है मैं अभी जाता हूँ, लेके आता हूँ।
तो यार पारस भाई तो गए हैं पैसे लेने और अपनी थार को लेने। उन्होंने शायद अपने घर पर खड़ी कर रखी थी, यहीं पास में घर है उनका, एंड मुझे यहाँ छोड़ गए हैं एंड अपनी ड्रिल भी ले गए। मैंने सोचा मैं उनका काम करूँगा, लेकिन नहीं यार, बंदा बहुत अच्छा है, अपना काम भी अपने आप ही करता है, मुझसे नहीं करवाता। वेल बस पारस भाई आते ही होंगे एंड फिर हम चलते हैं अपनी लैम्बोर्गिनी सियान को लेने। तो फाइनली भतीजो पारस भाई आ चुके हैं, हमारी थार भी ले आए हैं, अब हमें पैदल नहीं जाना पड़ेगा। एंड uh, वो thank you भाई, बहुत बहुत धन्यवाद।
मैंने पैसे गाड़ी में रख दिए हैं, आ, वो तुम ले लेना।
ठीक है ठीक है भाई, बहुत बहुत धन्यवाद यार। पारस भाई ने पैसे रख दिए हैं, जिसके लिए thank you पारस भाई। फाइनली अब हम देखने वाले हैं कि हमारी लैम्बोर्गिनी सियान कैसा मॉडिफाई कर रखा है। फाइनली गाइस हम बैनी के शोरूम में आ चुके हैं एंड ओ my God, क्या बात है यार, इतनी गजब लग रही है। ये क्या हमारी ही गाड़ी है भाई साहब, बिल्कुल चेंज कर दी इन लोगों ने। एंड क्या ही गजब कलर और क्या ही गजब लोग, मुझे लगता है इन्होंने इसके अलॉय भी चेंज किए हैं। भाई सुपर्ब कर दी, जैसा मैंने सोचा था उससे भी अच्छी, एकदम गजब कर दी। मैम वैनी किधर है?
पैनी सर गए हैं कुछ काम से, आप पेमेंट कर दीजिए एंड इसके बाद आप गाड़ी ले जा सकते हैं।
ठीक है यार, पहले चेक तो कर लूँ कि ठीक ठाक चल तो रही है। आ, पेमेंट पहले करवा लो तुम। भाई ओ तेरी भाई, इसमें टर्बो वर्बो सब कुछ लग चुके हैं। एंड भाई क्या ही, मुझे इसके एलॉय ज़्यादा अच्छे लगे हैं एंड इसका कलर भी सुपर लगा है। एंड इसे थोड़ा बहुत और मॉडिफाई अभी ज़्यादा उसे मॉडिफाई कराने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी काफ़ी महंगी गाड़ी है यार।
कराएँगे।
क्या ही गाड़ी आपने भाई, बहुत बहुत धन्यवाद, आपकी टीम ने क्या ही गाड़ी कर दी है। अब आप ऐसा करना, मेरी थार में कुछ पैसे पड़े हैं जितना आपने बोला।
एक्चुअली सर इसमें कुछ ज़्यादा ही पैसे खर्च हो चुके हैं क्योंकि मैंने इसमें बहुत ज़्यादा काम किया है। आपको पेंट एकदम ऐसा कर दिया है कि इसकी पेंट की गारंटी है एंड इसके अलॉय की भी गारंटी है और हमने इसके इंजन में भी बहुत सारा काम किया है।
अब ठीक है ठीक है यार, जो भी काम किया हो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मेरी थार में पैसे पड़े हैं, वो पैसे निकाल लेना एंड थार को घर पर भिजवा देना। बैनी से बोल देना कि मैंने उसे घर पे बुलाया है एंड बाकी बचे हुए पैसे भी मैं उसी को दे दूंगा, ठीक है डन। अरे यार मैं चलने से पहले आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। ये वाली गाड़ी देखी आपने, भाई क्या ही गजब है, ऑरेंज कलर मेरा फेवरेट है। इसका नाम क्या है comment करके बताना। एंड भाई ये गाड़ी भी हम खरीद लेंगे, वैसे अभी थोड़ी पैसों की तंगी है। सबसे पहले अब घर पे निकलते हैं क्योंकि यार टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है, कुछ ही देर में शाम होने वाली है। एंड ये गाड़ी भिजवा देना, ठीक है, मेरी थार को ध्यान से। एंड ये थार अपनी बहनी ले ही आएगा, तो इस बात की कोई चिंता नहीं है, वो हमें जानता ही है। एंड अभी जल्दी से चलते हैं अपने घर पे। तो फाइनली गाइस आज हमने अपनी गाड़ी को मॉडिफाई करा लिया है एंड अब हम इस गाड़ी को कहीं भी ले जा सकते हैं। ये देखने में इतनी ज़्यादा औसम लग रही है कि लोग इसे देखते ही रह जाएंगे। और गाइस अगर आप वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं तो comment करो 777 एंड मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए और ज़्यादा चैनल पर वीडियो पड़ी हैं, जाके आप देख सकते हैं। Bye bye.